Hello friends, welcome to Studykar. आज हम डिस्कस करेंगे इंडियन प्रीमियर लीग 2021 से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। तो साथियों, इस लेक्चर के साथ आप एंड तक बने रहें। लेक्चर शुरू करने से पहले आपको महत्वपूर्ण सूचना बता दें, अगर आपने अभी तक Studykar को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल न भूलें। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण सूचना है कि अगर आप हमें खबरी ऐप पर सुनना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके आप हमसे खबरी ऐप पर भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को और जानते हैं दुनिया की सबसे फेमस लीग क्रिकेट से रिलेटेड, तो उससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट होंगे उनको हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं इंडियन प्रीमियर लीग की। तो इसको हम संक्षिप्त में आईपीएल बोलते हैं, ठीक है, जिसको कंट्रोल करता है कौन? भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड, जिसे हम बोलते हैं बीसीसीआई। क्या बोलते हैं? बीसीसीआई बोलते हैं। बीसीसीआई के वर्तमान में चेयरमैन कौन है? तो भारत के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली है, ठीक है। तो इंडियन प्रीमियर लीग को ऑपरेट करने वाली संस्था कौन है? बीसीसीआई, ठीक है। अब हम एक बात और जान लेते हैं कि इंडियन प्रीमियर लीग का फॉर्मेट क्या है। तो ये टी ट्वेंटी प्रतियोगिता है, मतलब 20-20 ओवर का इसमें मैच खेला जाता है। 2007 में ललित मोदी ने इसकी स्थापना की थी, मतलब इंडियन प्रीमियर लीग की स्थापना किसने की थी? ललित मोदी ने। और कब की थी? 2007 में। फ्रेंड्स, हम और भी महत्वपूर्ण पॉइंट जानते हैं। तो पहला पॉइंट है ये होगा कि इंडियन प्रीमियर लीग का पहला टूर्नामेंट कब किया गया था? तो 2008 में किया गया था। अंतिम टूर्नामेंट अभी वर्तमान में कब किया गया है? तो 2020 में किया गया है और 2021 का टूर्नामेंट अभी वर्तमान में चालू है। फ्रेंड्स, इस आईपीएल में 8 टीमें हिस्सा लेती हैं और वर्तमान का जो चैंपियन है, वर्तमान चैंपियन जो है वो है मुंबई इंडियंस, ठीक है। इसने अपना पांचवा खिताब जीता है, मतलब आईपीएल का जो टाइटल है वो 5 बार मुंबई इंडियंस ने जीता है। ये भी आप नोट डाउन कर लेंगे। फ्रेंड्स, बात करते हैं हम IPL 2021 की। तो यह आईपीएल का 14वां संस्करण है। कौन सा संस्करण है? 14वां संस्करण है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। फ्रेंड्स, बात करते हैं कि IPL 2021 का टाइटल स्पॉन्सरशिप किसे मिली है? तो वो मिली है वीवो को। किसे मिली है? वीवो को। चाइनीज मोबाइल कंपनी है वीवो, उसको 2021 का जो आईपीएल है उसके टाइटल स्पॉन्सरशिप मिली है। 2020 में किसे मिली थी? तो ड्रीम इलेवन को मिली थी टाइटल स्पॉन्सरशिप। फ्रेंड्स, IPL 2021 के सत्र का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? तो 9 अप्रैल से 30 मई 2021 तक किया जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आ रहा है तो लाइक करना जरूर बिल्कुल ना भूलें, आप जरूर इसे लाइक कर दें। चलिए फ्रेंड्स, और भी फैक्ट जानते हैं हम। आईपीएल 2021 का आयोजन 6 मैदानों पर किया जाएगा। अब वो मैदान कौन-कौन से हैं ये भी हम जान लेते हैं। तो अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, दिल्ली, मुंबई और कोलकाता। तो इन 6 मैदानों पर आईपीएल 2021 का आयोजन किया जाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आईपीएल का पहला मुकाबला कब खेला जाएगा? तो आईपीएल दो, 2021 का जो पहला मुकाबला होगा वो 9 अप्रैल को खेला जाएगा। किसके किसके बीच खेला जाएगा? चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस के बीच। ठीक है फ्रेंड्स, फाइनल मुकाबला किसके किसके बीच खेला जाएगा? तो फाइनल मुकाबला होगा 30 मई 2021 को। और किसके कहाँ खेला जाएगा ये हमें याद रखना है कि फाइनल मुकाबला किसके किसके बीच, तो ठीक है ये तो बाद में पता चलेगा, लेकिन हम ये जानते हैं कि कब खेला जाएगा। तो 30 मई को खेला जाएगा और कहाँ खेला जाएगा? तो अहमदाबाद के नरेंद्र Modi Stadium में खेला जाएगा। कहाँ खेला जाएगा? नरेंद्र Modi Stadium में। बात करते हैं नरेंद्र Modi Stadium की, तो दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बना है कौन? नरेंद्र Modi Stadium. नरेंद्र Modi Stadium को पहले कौन से स्टेडियम के नाम से जाना जाता था? इसे जाना जाता था सरदार वल्लभ भाई पटेल स्टेडियम के नाम से जाना जाता था। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि जो IPL 2021 है वो किन-किन शहरों में होने वाला है और किन शहरों में कितने मैच होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे बात करते हैं बेंगलुरु की, तो बेंगलुरु में 10 मैच खेले जाएंगे, चेन्नई में 10 मैच खेले जाएंगे, मुंबई में भी 10 मैच खेले जाएंगे, कोलकाता में 10 मैच, दिल्ली में 8 मैच खेले जाएंगे और अहमदाबाद में 8 मैच। कुल 6 शहर होंगे और कुल मैचों की संख्या होगी 56। तो ये आपको याद रखना है कि IPL 2021 में कुल मैच कितने खेले जाएंगे, तो 56 मैच खेले जाएं। फिर बात करते हैं IPL 2021 के खिलाड़ियों की नीलामी की। तो IPL 2021 में जो खिलाड़ियों की नीलामी हुई है वो हुई है 18 फरवरी 2021 को। कहाँ हुई है ये भी आप ध्यान रखिएगा, ये नीलामी हुई है चेन्नई तमिलनाडु में। कहाँ हुई है? चेन्नई तमिलनाडु में। फ्रेंड्स, बात करते हैं कि इस IPL 2021 के लिए सबसे महंगा भारतीय खिलाड़ी कौन बिका है। ठीक है, तो वो खिलाड़ी है कृष्णप्पा गौतम। ठीक है, जिन्हें चेन्नई सुपर किंग्स ने 9.25 करोड़ रुपए में खरीदा है। ठीक है, तो सबसे महंगे भारतीय खिलाड़ी कौन है? कृष्णप्पा गौतम, जिन्हें किस टीम ने खरीदा है? तो चेन्नई सुपर किंग्स ने खरीदा है। कितने रुपए में खरीदा है? तो ये खरीदा है 9.25 करोड़ रुपए में। फ्रेंड्स, अब हम और भी पॉइंट जानते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। इस नीलामी में कुल संतावन खिलाड़ी बिके हैं, जिसमें 22 विदेशी खिलाड़ी थे। कितने विदेशी खिलाड़ी थे? 22 विदेशी खिलाड़ी थे। सचिन तेंदुलकर के बेटे अर्जुन तेंदुलकर को मुंबई इंडियंस ने 20 लाख रुपए के बेस प्राइस पर खरीदा है। ये भी चर्चा का विषय रहा है कि सचिन तेंदुलकर के बेटे कौन है? अर्जुन तेंदुलकर। उनको किस टीम ने खरीदा है? तो आप ध्यान रखेंगे मुंबई इंडियंस ने खरीदा है। और कितने रुपए में खरीदा है? तो उनका जो बेस प्राइस था 20 लाख रुपए, उतने में उनको खरीदा है। पंजाब किंग्स ने अधिकतम 9 खिलाड़ियों को खरीदा है। यहाँ पर हमने बात की है पंजाब किंग्स की, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो किंग्स इलेवन पंजाब है उस टीम का नाम बदलकर पंजाब किंग्स कर दिया गया है। ये पॉइंट भी आप नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है। तो पंजाब किंग्स ने अधिकतम 9 खिलाड़ियों को खरीदा है, जबकि सनराइजर्स हैदराबाद ने सबसे कम 3 खिलाड़ियों को खरीदा है। फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी होंगे कि सबसे महंगे खिलाड़ी कौन रहे हैं 2021 में। ये पॉइंट आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट होंगे ये, तो ध्यान से सुनिएगा। बात करते हैं कि IPL 2021 के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन रहे हैं, तो वो रहे हैं क्रिस मॉरिस। कौन है? क्रिस मॉरिस, जिन्हें राजस्थान रॉयल्स ने खरीदा है 16.25 करोड़ रुपए में, ठीक है। 16.25 करोड़ रुपए में क्रिस मॉरिस को खरीदा है किसने? राजस्थान रॉयल्स ने। और सबसे महंगे खिलाड़ी हैं ये IPL 2021 के। फिर उनके बाद हैं जैमिसन, इन्हें रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर जिसे RCB बोलते हैं, RCB ने खरीदा है इन्हें 15 करोड़ रुपए में। इसके अलावा तीसरे नंबर पर कौन है? ग्लेन मैक्सवेल, इन्हें 14.25 करोड़ रुपए में खरीदा है किसने? RCB ने खरीदा है। फिर है रिचर्डसन, इनको खरीदा है 14 करोड़ रुपए में पंजाब किंग्स ने खरीदा है। और कृष्णप्पा गौतम, ठीक है, कृष्णप्पा गौतम को खरीदा है 9.25 करोड़ रुपए में चेन्नई सुपर किंग्स ने। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बात निकली है कि सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं, तो सबसे महंगे खिलाड़ी 2021 में बने हैं क्रिस मॉरिस, जिन्हें किसने खरीदा है? राजस्थान रॉयल्स ने। और कितने में खरीदा है ये भी ध्यान रखेंगे, 16.25 करोड़ रुपए में। इसके बाद दूसरा पॉइंट जो बनता है वो ये बनता है कि सबसे महंगे भारतीय खिलाड़ी कौन बिके हैं, तो कृष्णप्पा गौतम बिके हैं। कितने में बिके हैं, तो 9.25 करोड़ रुपए में बिके हैं। किस टीम ने खरीदा है, तो चेन्नई सुपर किंग्स ने। चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं IPL 2020 की, क्योंकि यहां से भी क्वेश्चन बन सकते हैं आपके एग्जाम में। तो 2020 में 13वां संस्करण किया गया था, ठीक है, और इसकी जो प्रायोजक प्रायोजक था इसका वो था ड्रीम इलेवन। और ड्रीम इलेवन ने 222 करोड़ रुपए की बोली लगाकर इस टाइटल स्पॉन्सरशिप को खरीदा था, ठीक है। तो ये पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में क्वेश्चन कि 2020 का जो आईपीएल होता हुआ था उसका टाइटल स्पॉन्सरशिप कौन था, तो वो था ड्रीम इलेवन। 2021 का कौन है, तो ध्यान रखिएगा वीवो है, ठीक है।
विजेता और उपविजेता टीम कौन रही है 2020 में? तो विजेता टीम रही है मुंबई इंडियंस और उपविजेता कौन रही है? दिल्ली कैपिटल्स। मुंबई इंडियंस ने अपनी पांचवी जीत हासिल की है। मुंबई इंडियंस ने 2020, 2019, 2017, 2015 और 2013 में आईपीएल का टाइटल जीता है। मुंबई इंडियंस के कप्तान कौन है? तो रोहित शर्मा है। बात करते हैं इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल का आधिकारिक साझेदार कौन है? तो वो है अनअकैडमी। और अनअकैडमी ने कब से कब तक करार किया है आईपीएल के साथ? तो 2020 से 2022 तक इसने करार किया है। चलिए फ्रेंड्स, और भी बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट जान लेते हैं। आईपीएल के तेरहवें संस्करण मतलब IPL 2020 में संयुक्त अरब अमीरात यूएमई यूएई में खेला गया था। मतलब जो आईपीएल का तेरहवां संस्करण था उसका आयोजन कहाँ किया गया था? यूएई में, यानी संयुक्त अरब अमीरात में। यूएई के तीन शहरों में इसका आयोजन किया गया था। वो तीन शहर देख लेते हैं, अबू धाबी, सरजा, शारजाह है और दुबई में। फ्रेंड्स, एक और महत्वपूर्ण बात हुई थी 2020 में, आईपीएल में शामिल होने वाले पहले अमेरिकी खिलाड़ी कौन थे? अली खान। ध्यान से सुनिएगा इस पॉइंट को। आईपीएल में शामिल होने वाले पहले अमेरिकी खिलाड़ी कौन थे? अली खान। इनको आईपीएल की franchise team Kolkata Knight Riders ने हैरी गर्नी के स्थान पर टीम में शामिल किया था। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा कि वर्ष 2020 का जो आईपीएल हुआ था उसमें पहले अमेरिकी खिलाड़ी कौन शामिल किए गए थे? तो ध्यान रखिएगा अली खान को शामिल किया गया था। किस टीम ने शामिल किया था ये भी ध्यान रखिएगा, कोलकाता नाइट राइडर्स ने। फ्रेंड्स, अब हम IPL 2020 से रिलेटेड और भी पॉइंट देख लेते हैं। तो आईपीएल दो आईपीएल 2020 का जो संस्करण है वो कब से कब तक किया गया था? तो 19 सितंबर से 10 नवंबर के बीच किया गया था। तिरपन दिन ये चला था। वो आईपीएल में, इस आईपीएल में यानी 2020 के आईपीएल में एक दिन में नौ, दो मैच होते थे। इंडियन प्रीमियर लीग 2020 के लिए खर्चा में कुछ कटौती की गई थी, उस कटौती को जान लेते हैं। मतलब जो खर्चा किया गया था उसमें कुछ कटौती की गई थी। जैसे आईपीएल की विजेता टीम को 10 करोड़ रुपए की राशि दी गई थी, आईपीएल की उप विजेता टीम को 6.25 करोड़ रुपए की राशि दी गई थी और क्वालिफायर में हारने वाली दोनों टीमों को प्रत्येक को चार करोड़ सैंतीस लाख पचास हजार रुपए की राशि दी गई थी, जबकि ये पहले के मैचों में बहुत अधिक राशि थी। फ्रेंड्स, अब आईपीएल में एक बात होती है कि ऑरेंज कैप क्या कहलाता है, तो ऑरेंज कैप को हम जान लेते हैं। ऑरेंज कैप एक श्रृंखला के दौरान आईपीएल में सबसे अधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज को दी जाती है। जो ऑरेंज कैप होती है वो सबसे अधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज को दी जाती है। 2020 में किसे दी गई थी ये ऑरेंज कैप? तो दी गई थी लोकेश राहुल को। किसे दी गई थी? लोकेश राहुल को। उन्होंने 670 रन बनाए थे, ठीक है, 14 मैचों में 670 रन बनाए थे किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से, तो इसलिए उन्हें 2020 में ऑरेंज कैप दी गई थी।
फ्रेंड्स, पर्पल कैप होता है एक आईपीएल में, तो पर्पल कैप किसे दिया जाता है? वह खिलाड़ी जो आईपीएल में आईपीएल के एक सत्र में सर्वाधिक विकेट लेता है। तो 2020 में जो पर्पल कैप दी गई थी वो दी गई थी दिल्ली कैपिटल्स के खिलाड़ी कगिसो रबाडा को। किसे दी गई थी? दिल्ली कैपिटल्स के खिलाड़ी कगिसो रबाडा को। ठीक है, इन्होंने 17 मैचों में 30 विकेट लिए थे। फ्रेंड्स, अब हम पूर्व के आईपीएल देखते हैं कि जब से शुरू हुआ है पहला किसने जीता था आईपीएल का टाइटल और अंतिम किसने जीता है, तो ये हम, ये भी हम ध्यान रख लेते हैं। 2008 में जो पहला संस्करण हुआ था उसको जीता था राजस्थान रॉयल्स ने, फिर 2009 में डेक्कन चार्जर्स हैदराबाद ने, और फिर है 2010 में चेन्नई सुपर किंग्स ने, 2011 में भी चेन्नई सुपर किंग्स ने, 2012 में कोलकाता नाइट राइडर्स ने, 2013 में टाइटल जीता था मुंबई इंडियंस ने, 2014 में कोलकाता नाइट राइडर्स ने, 2015 में मुंबई इंडियंस, 2016 में हैदराबाद, 2017 में मुंबई इंडियंस, 2018 में चेन्नई सुपर किंग्स, 2019 में मुंबई इंडियंस और 2020 में मुंबई इंडियंस। अब देखते हैं कि 2021 में कौन जीतता है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल न भूलें। मिलते हैं इसी प्रकार के नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।